ज्योतिष और जीवन में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूँ। आज के समय में किसी भी परिवार में विवाह योग युवक और युवतियों के समय पर विवाह न होने की समस्या बहुत बड़ी समस्या है। इस विषय पर मैं दो वीडियो बना चुका हूँ। युवकों के लिए अलग बनाया, युवतियों के लिए अलग बनाया है और उसमें मैंने विस्तार से ये बताने का, समझाने का प्रयास किया है कि विलंब का कारण क्या हो सकता है, युवकों के विवाह में विलंब का क्या कारण और उसका क्या समाधान, युवतियों के विवाह में यदि विलंब है तो उसके क्या कारण और क्या समाधान। जन्म कुंडली हो तो जन्म कुंडली के विश्लेषण से कारणों का पता चल जाता है, लेकिन जन्म कुंडलियां सबके पास नहीं होती। इसका अर्थ ये कतई नहीं है कि उनकी समस्याओं का समाधान नहीं होगा। समाधान तो उनके भी होंगे, लक्षण तो हैं ही। आज के समय में 25 वर्ष की आयु एक तरह से विवाह की सामान्य सी आयु हो गई है। किसी समय में ये 15 साल थी, फिर 20 हुई, अब 25 हो चुकी, लेकिन 25 के बाद फिर तो विलंब है। 25 के बाद 26, 27, 28 और फिर भी विवाह योग नहीं बनता तो सामान्य रूप से माता-पिता चिंतित होते हैं और स्वयं भी परेशान होते हैं। इन्हीं के समाधान पर मैंने विस्तार से दो वीडियो में चर्चा की और उन्हीं वीडियो के कमेंट्स में अधिकांश में प्रश्न ये पूछे गए, हमारी ये तारीख और विवाह नहीं हो रहा है, कोई उपाय बताइए। भाई उस वीडियो में विस्तार से मैंने चर्चा ही उसी विषय पर की है, समाधान ही तो बताया है उसमें, खाली ये नहीं कहा कि ये कारण है, कारण भी बताया और कारण के साथ साथ उसके समाधान भी दिए। अगर आपके पास जन्म कुंडली है, आप विश्लेषण करवाते हैं और यदि ज्योतिषी हैं, विवेकपूर्ण उसका विश्लेषण करते हैं तो कारण वही निकलेंगे, उनमें फर्क नहीं पड़ेगा और समाधान भी वही निकलेंगे जो मैंने बताए हैं। वो अलग बात है कि दृष्टिकोण क्या है पंडित जी के देखने का। अगर विश्लेषण करते हैं हम ईमानदारी से तो बात वहीं आके अटकेगी। गुरु की निर्बलता, गुरु की कमजोरी या गुरु के पाप प्रभाव में होने पर कन्या के विवाह में विलंब की स्थिति बनती है। शनि विलंब के कारक हैं, उसका प्रभाव पड़ता है सप्तम भाव जो विवाह स्थान है या विवाह के कारक गुरु पर, तो विवाह में विलंब की स्थिति बनती है।
राहुदेव से पीड़ित हों गुरुदेव बृहस्पति, गुरु चांडाल योग बनता है, गुरु की शुभता नष्ट हो जाती है, उस स्थिति में भी विवाह में विलंब की स्थिति बनती है। ऐसे ही युवकों की पत्रिका में शुक्र ग्रह स्त्री सुख के कारक होते हैं, वो यदि कमजोर हैं या पाप प्रभाव में हैं, पीड़ित हैं, तो विवाह में बाधा आती है। और विलंब के कारक तो शनि दोनों में। तो ऐसी स्थिति में शुक्र की पुरुषों के लिए, युवकों के लिए शुक्र की स्थिति, शुक्र की शांति, शुक्र ग्रह की प्रसन्नता के लिए, उनकी शांति के लिए उपाय उन वीडियो में बताए हैं। अब उपाय का आजकल जो एक परिपाटी जो चलन सी है, सामान्य सा एक ये कर लीजिए, एक बार नदी में ये बहा दीजिए, ये आधा घंटे में ये कर लीजिए, यहाँ पर 50 ग्राम चीज़ ये रख दीजिए, ये इस टाइप के जो उपाय हैं जिन्हें सीधे शब्दों में टोटके कहा जाता है। मेरा निजी अनुभव तो ये है कि इन टोटकों से कुछ नहीं होता। मैं तो इनके 40-45 मेरा लगभग 50 वर्ष का जो मेरा अनुभव है इस क्षेत्र का, उस अनुभव के दम पर मैं ये कह रहा हूँ, उस आधार पे ये बोल रहा हूँ कि इन टोटकों से कुछ नहीं होता, समय खराब होता है, पैसा भी खराब होता है। अगर वही करना चाहते हैं, कोई वो मिलना चाहते हैं, तो मेरे वीडियो से, चैनल से निराशा होगी। लेकिन अगर वास्तव में समाधान चाहते हैं तो दो बातें हैं। आपका विश्लेषण में कुछ लगा नहीं, आपको समाधान एक चैनल के माध्यम से जो एक होना चाहिए, एक सामान्य सा विद्वान ज्योतिषी अगर कुंडली का विश्लेषण करके उस नतीजे पर पहुंचते हैं पंडित जी, और वो हज़ार ग्यारह सौ रुपये फीस लेते हैं, कोई अधिक नहीं लेते, यहाँ तो ग्यारह पैसे की भी बात नहीं, और आप उसी परिणाम पर पहुंच रहे हैं। लेकिन जो कुछ करना है वो तो करना आप ही को पड़ेगा। कुछ होने की समस्या ये कि मैं माँ कर सकती है क्या बेटी नहीं कर सके, तो ये एक बड़ी विचित्र सी समस्या है। प्रारंभिक अवस्था में ही जो युवक युवती हैं जो स्वयं पीड़ित हैं वो कुछ करना ही नहीं चाहते। तभी तो माँ ये कह रही है, माँ चिंतित है इसलिए बोल रही कि मैं कर लूँ। कहाँ तक करेंगी आप? विवाह हो भी गया तो विवाह होना एक बात है, और विवाह होने के बाद विवाहित जीवन का सुखी बीतना, व्यतीत होना, वो एक दूसरी बात है।
अगर गुरु की स्थिति कमजोर है कन्या की पत्रिका में, कन्या के लिए गुरु पाप प्रभाव में है, तो विवाह में विलंब तो होना ही है। और वो हो भी जाए किसी तरह से तो फिर विवाहित जीवन में जो सुख संतोष मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाएगा, उसमें बाधा आएगी। फिर उसके लिए माँ कहाँ तक कुछ करती रहेगी। यदि उस युवती को अपने विवाहित जीवन की समस्याएं चाहिए, किसी भी विवाहित महिला को अपने वैवाहिक जीवन की समस्याओं का समाधान चाहिए, तो उसका उपचार तो उसी को करना होगा। ऐसी परिस्थिति हो कि स्वयं कर ही नहीं सकते किन्हीं भी कारणों से, उस अवस्था में हम किसी पंडित से, से उस ग्रह की शांति का अनुष्ठान कराते हैं, वो एक अलग बात है, कराए जा सकते हैं उस कंडीशन में। लेकिन मेरा ऐसा मानना है, ऐसा अनुभव है, उससे कहीं अधिक प्रभावी होता है स्वयं का करना। किसी भी एक ग्रह की हम शांति कराएंगे, उसके जो चौगने आज के समय में जप होते हैं उतने जप कराने के बाद उसका दसवां हिस्सा हवन जप का, ब्राह्मण भोजन, एक ग्रह की शांति में पंद्रह से बीस हजार तक का व्यय सामान्य सी बात है। लेकिन स्वयं करने पर तो पंद्रह बीस नए पैसे भी खर्च नहीं हो रहे। अब हम कुछ ना करना चाहें, ना पैसा खर्च करना चाहें और ना खुद कुछ करना चाहें, और यदि हमारी ये आकांक्षा हो कि कोई ऐसा टोटका मिल जाए, एक कुछ करके आ जाए, चमत्कार हो जाए और दूसरे दिन कोई माला लेके दरवाजे पर खड़ी हो जाए या खड़ा हो जाए, तो मैं ऐसा समझता हूँ कि यह मुश्किल है, असंभव। समय खराब करना है, स्वयं को धोखा देना है। जहाँ तक मैं ये समझता हूँ कि कुछ बातों, कुछ श्रोताओं को मेरी बात कटु लग सकती है, कटु ही सही, लेकिन है तो यही सच। यदि आप समाधान चाहते हैं तो उन वीडियो को दोनों को ध्यान से देखिए। युवकों के विवाह में विलंब के कारण मैंने विस्तार से समझाए हैं और उनके समाधान भी मैंने उसमें बताए हैं। युवतियों के बारे में भी विस्तार से बताए हैं और जो ग्रह शांति उनके लिए भी उसमें बताया है और उन ग्रहों की, सभी ग्रहों की, नौ ही ग्रहों की विधिवत शांति के लिए अलग से नौ वीडियो बने हुए हैं। अगर आप चाहते हैं समाधान तो देख लीजिए, इतना तो प्रयास कीजिए। एक बात और है दूसरी, हमारी धारणा ही यह रहती है, जब प्रारंभिक चरण में भी अवस्था, प्रारंभिक स्तर में ही यह हमारी मनोवृत्ति है, धारणा है कि किसी तरह से हम कुछ हल्का सा करें काम हो जाए, बचे कैसे, करने का धारणा ही नहीं। हमारी उपचार में, समाधान में उस तरह के हमारे प्रयास ही नहीं, तो फिर किया भी कहीं पाँच गुरुवार हो गए और अभी तक कुछ नहीं हुआ। मैं पंद्रह दिन से मंत्र जाप करते हो गए अभी तक कुछ नहीं हुआ। तो इस तरह से जब दिन गिनेंगे और मालाएँ गिनेंगे तो निश्चित मान के चलिए कि कुछ नहीं होगा, कुछ तो समय लगेगा। ये इतने आसान नहीं होते। समय तो वैसे भी गुजर रहा है, आप थोड़ा सा शांति से विचार कर लीजिए। समय तो वैसे भी व्यतीत हो रहा है और जो हम प्रयास जिनको मैंने समाधान बताए हैं उन्हें हम साथ में अपने जीवन के जो हमारे नैमित्तिक कर्म हैं उनमें शामिल कर लेते हैं, तो उससे व्यय तो कुछ हो नहीं रहा। अलग से कुछ समय दे रहे हैं स्वयं के लिए, किसी और के लिए नहीं। यदि हम अपने लिए, अपने जीवन के लिए, अपने हित के, अपने स्वयं के हित के लिए अगर 15-20 मिनट का समय नहीं निकाल सकते प्रतिदिन के हमारे 24 घंटे के हमारे कार्य व्यवस्था में, तो क्या कर पाएँगे हम अपने लिए? फिर हम कैसे कल्पना करें कि हमारी समस्या का समाधान हो जाएगा? थोड़ा सोचें, गंभीरता से विचार करें बैठ करके। अब कई प्रश्नों में कई दर्शकों ने तारीखें लिख के भेजी हैं, मेरी बेटी का ये विवाह कब होगा? उन सबसे निवेदन है मेरा, ये एक अलग प्रश्न है। इसके लिए विश्लेषण के लिए आप किसी पंडित जी के पास जाएं, आपने गया, सब जगह विद्वान पंडित उपलब्ध हैं। इस विषय का थोड़ा सम्मान करें, इस विषय से जुड़े लोगों का थोड़ा सम्मान करें। जो कुछ उनका पारिश्रमिक है उनको तो ये भी एक व्यवसाय है। एक सामान्य सा सूत्र, जीवन में निःशुल्क मुहूर्त में कुछ नहीं मिलता। और जितने भी ठगी के काम होते हैं, जितने भी फ्रॉड फर्जी काम होते हैं, वो सब के सब होते हैं निःशुल्क के फंदे पर, निःशुल्क समाधान। पंडित जी जन्म कुंडली के देखने का कुछ नहीं लेते और बस उपाय बताते हैं। जन्म कुंडली का देखने तो का तो मैंने कुछ लिया नहीं, बिल्कुल कुछ नहीं लिया। कुंडली देखी और मैंने कहा आपको ये पुखराज पहनाना पड़ेगा और मैं ही दूँगा इसको, प्राण प्रतिष्ठित करके, सिद्ध करके। नाप भी ले रहा हूं मैं, छल्ले भी मैं रख के बैठा हूं। चालीस पैंतालीस हजार का पुखराज, सोना महँगा, आप लगा लीजिए, देखता हूं सामने वाले में दम कितना है, उसी हिसाब से मैं व्यवस्था करता हूं।
और वो अंगूठी बना करके देता हूँ। अब वो गुरु उचित भी है या नहीं, इस बात से मुझे कोई मतलब नहीं। कुंडली देखने का मैंने कुछ लिया नहीं और उसके माध्यम से मैंने दस बीस पाँच दस हज़ार दस हज़ार जितना मैंने उसमें सोचा कमा लिया। इससे तो अच्छा था कि मैं कुंडली देखने का पारिश्रमिक ले लेता और जो उचित समाधान है वो बताता। मैं यही करता हूँ। मैं ना किसी रत्न की सलाह दे रहा हूँ, न किसी अनुष्ठान की सलाह दे रहा हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि आपकी समस्या है, उसके कारण ये है और उनका समाधान ये है। आप स्वयं करिए, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। उसमें कुछ धैर्य और कुछ श्रद्धा तो रखनी होगी। और वो जो करते हैं इस तरह निःशुल्क समाधान के चक्कर में और ऐसी पूजाओं में रत्नों के लिए कई माध्यम हैं, उनके लिए कई बार लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी कोई परिणाम नहीं मिलते। और सबसे बड़ी बात, इस ठगी को वो किसी से कह भी नहीं पाते। अच्छे अच्छे पढ़े लिखे शिक्षित लोग ठगी के शिकार होते हैं। सोचते हैं कि हम किसी से कहेंगे, सामने वाले कहेगा अरे तुम पढ़े लिखे व्यक्ति होकर के कैसे बेवकूफ़ बन गए। इस भय से किसी से बोलते भी नहीं। मैं स्पष्ट बोल रहा हूं, समाधान आपकी समस्याओं के आपके करने से ही निकलेंगे। तो आपको चाहिए आपका युवक हो, पुत्र या आपकी पुत्री युवती कोई भी हो, तो पहली बात तो स्वयं करने के प्रयास से बचिए, उसी को प्रेरित कीजिए, उसी को समझाइए, वो स्वयं करे। और कुछ ऐसी परिस्थितियां नहीं कर सकती तो कोई ईमानदार कर्मकांडी एक व्यवस्थित पंडित जी ढूंढिए, उनसे उन ग्रहों की शांति की व्यवस्था करवाइए। निश्चित रूप से शंकाओं का समाधान होंगे। लेकिन ये प्रत्येक उसमें साथ में कि ये हो रहा है, कोई उपाय बताइए। दोनों वीडियो में मैंने उपाय ही तो बताए हैं, और क्या उपाय बताऊं, उनके अतिरिक्त कोई उपाय नहीं। जन्म कुंडली हो तो भी वही उपाय निकलेंगे, वही समस्याएं निकलेंगी, उनके समाधान भी होंगे। अब वो अलग, तारीख कब होगी, शादी कब होगी, क्या व्यवस्था रहेगी और जीवन के क्या हाल हैं, उस विश्लेषण के जानने के लिए जन्म कुंडली का विश्लेषण आवश्यक होता है। वो आपको किसी विद्वान ज्योतिष से करवाना चाहिए। मैंने वो कुंडली से पहले मैंने दिए थे नंबर और हटा दिए। मैंने कोशिश की शुरू में प्रारंभिक चैनल में दो चार व्यक्तियों से बात की, हर व्यक्ति यही कह रहा है ये समस्या है मेरी, और साहब मेरी बेटी की तो स्थिति वो तो कुछ कर ही नहीं पाई, आप ही कुछ करिए। जिनसे भी तीन चार से बात की उनने यही कहा।
कैसे संभव है ये? एक एक वीडियो में लाखों व्यूज़ हैं, लाखों दर्शक हैं, इतने कमेंट्स हैं। बरसों से जिन व्यक्तियों को मैं सलाह, जिनको व्यवस्था में सेवाएं दे रहा था वर्षों से, आज उनको नहीं दे पा रहा हूँ, उनको भी देना मैंने बंद सा कर दिया है। फिर ये कुंडली में इस तरह से प्रश्नों का वो व्यवस्थित करना कैसे संभव है? ये असंभव सा है। लेकिन मैं तो फिर भी ये चाहता हूँ, मेरा प्रयास ये कि जिन्हें उचित समाधान नहीं मिल पाता, उचित परामर्श नहीं मिल पाता, वो किसी भी तरह से भ्रम के ठगी के शिकार ना हो, कुंडली हो या ना हो, उनके समाधान हो जाएं। इसलिए इस चैनल के माध्यम से मैंने दोनों विषयों पर वीडियो बना करके प्रस्तुत किए, आपकी सेवा में बताया उनको दोनों को विश्राम कारण क्या है और उसके निवारण क्या है। दोनों वो करने तो आप ही को होंगे, वो आप नहीं करना चाहते, उन्हें ढंग से आप सुनना नहीं चाहते। कोई भी व्यक्ति यदि ना करना चाहता है तो उसका मैं क्या समाधान कर सकता हूँ? ना मैं कर सकता हूँ और ना ही कोई दूसरा कर सकता है। आप गंभीरता से विचार कीजिए। तो मेरा आपसे निवेदन है, यदि आप गंभीरता से वास्तव में अपने पुत्र की या पुत्री के विवाह में विलंब के कारण जानना चाहते हैं और समाधान करना चाहते हैं, एक बार और वीडियो सुन के देख लीजिए, उसमें कारण भी हैं और उसके निवारण भी हैं। मैं चाहता हूं ईश्वर आप सब पर कृपा करें और आप सबकी समस्याओं के समाधान हों। इसी प्रार्थना के साथ मैं आपको नमन करता हूं। नमस्कार।